Hello all of you, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि इस वक्त आपके बारे में कौन सोच रहा है। Who is thinking about you right now. कौन आपके बारे में इस वक्त सोच रहा है जिस वक्त आपकी रीडिंग देख रहे हैं। ये रीडिंग जनरल है तो हो सकता है कि आपके साथ रेजोनेट करे या ना करे, आपको ओपन माइंडेड होकर ये रीडिंग सुननी है। ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, हर उम्र के व्यक्ति के लिए है और timeless है, यानी जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं यह आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा, फिर चाहे आप इस वीडियो तक कितने भी महीने कितने भी हफ्तों बाद क्यों ना पहुँचे हों, आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हैं यह आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा। अगर आप Dream tarot channel पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई रीडिंग लेकर आऊँ सबसे पहले वो आप तक पहुँच सके। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि मैं पर्सनल रीडिंग प्रोवाइड नहीं करती, तो अगर comment बॉक्स में कोई मेरे नाम से या मेरे चैनल के नाम से आपको कोई व्हाट्सएप नंबर, मोबाइल नंबर या कॉन्टैक्ट डिटेल प्रोवाइड करता है तो उसका विश्वास ना करें, वो एक फ्रॉड है, स्कैम है, क्योंकि मैं पर्सनल रीडिंग प्रोवाइड नहीं करती और ना ही मैंने कोई कॉन्टैक्ट डिटेल प्रोवाइड किया है। आइए चलिए देखते हैं इस वक्त कौन आपके बारे में सोच रहा है। Okay, let's see who is thinking about you right now. Okay, this card, Page of Swords. Okay, पहला कार्ड है Page of Swords and the next card is High Priestess. Okay, King of Wands. Okay, and Five of Swords. Hmm, I hope ये कार्ड्स विजिबल हैं प्रॉपर्ली। हम्म, तो इस वक्त कौन आपके बारे में सोच रहा है? देखिए व्यूअर्स, ये कोई ऐसा व्यक्ति है, ये कोई ऐसा पर्सन है जिसके साथ आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट हुआ हो सकता है, जिसके साथ आपका कनेक्शन रहा है ऑलरेडी और कोई कॉन्फ्लिक्ट हुआ है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, कोई आर्ग्यूमेंट हुआ है आपके साथ, या कोई तू तू मैं मैं आपके बीच हुई है। अगर आपके साथ इनका कोई आर्ग्यूमेंट नहीं हुआ है तो मुझे लगता है कि आपकी वजह से या रिलेशन की वजह से या आपसे कनेक्शन की वजह से, ओके, आपके साथ जो इनका कनेक्शन है, जो इनका बॉन्ड है, उस वजह से इन्होंने किसी और से आर्ग्यूमेंट किया है, किसी और से you know बहस की है अपने रिलेशनशिप के लिए, अपने लव के लिए या अपने इंटरेस्ट के लिए इन्होंने किसी और से कॉन्फ्लिक्ट किया है, यानी किसी और के साथ मतभेद में आए हैं ये ये वही पर्सन है। देखिए यहाँ पर ऐसा लगता है व्यूअर्स कि ये जो हैं, ये ये जो पर्सन है ये आपकी तरफ अट्रैक्टेड तो बहुत है, क्योंकि यहाँ किंग ऑफ वैंड्स का कार्ड है और आप ऐसा लगता है कि बहुत पैशनेट हैं आपके लिए, लेकिन अपनी ही जगह पर ये पर्सन काफ़ी पावरफुल होंगे, काफ़ी स्ट्रॉन्ग माइंडेड हैं और ऐसा लगता है जैसे किसी स्ट्रॉन्ग पोजीशन को होल्ड करते हैं सोसाइटी में, बिजनेस में, कॉलेज में, या you know अब जहाँ इनका वर्क प्लेस है, जो भी जहाँ पर भी इनका वर्क प्लेस है वहाँ ये ऐसा लगता है कोई स्ट्रॉन्ग पोजीशन होल्ड करते हैं, कोई कोई ऐसी पोजीशन, कोई ऐसी पोस्ट है इनकी जो काफ़ी वैल्यूएबल है, रिस्पेक्टेबल है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये थोड़ा सा you know इनको एटीट्यूड प्रॉब्लम हो सकता है, एटीट्यूड इशू, एटीट्यूड इशू या ईगो इशू हो सकता है, तो थोड़ा बहुत एरोगेंस इनके अंदर हो सकता है और आपको लेकर ये काफ़ी ज़्यादा पैशनेट है। हमेशा से आपने इनका अट्रैक्शन देखा होगा, वो इंटेंसिटी फील की होगी, तो ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं। जिस वक्त आप ये रीडिंग देख रहे हैं ये पर्सन आपके बारे में ही सोच रहे हैं। ओके, हो सकता है कि आपको इनसे मिले हुए पाँच साल, तीन साल या एक साल भी हो चुका हो, हो सकता है। ओके, लेकिन यहाँ कोई टाइम रिस्ट्रिक्शन है नहीं, फिर भी जो मुझे चैनल हुआ है मैंने आपको बताया है। तो ये काफ़ी आपको लेकर किसी ज़िद पर हैं, ये काफ़ी ज़िद्दी, ज़िद्दी टाइप के पर्सन हो सकते हैं कि जो करना है बस अपने मन की करनी है और एक बार जो ज़िद ठान ली, एक बार जो you know ज़िद कर ली तो उसको पूरा करके रहना है। तो कहीं ना कहीं अब आप इनकी ज़िद बन गए हैं एक तरीके से। इनका जो पैशन है, इनका जो अट्रैक्शन है, वो अब इनके लिए इनकी ज़िद बन गया है। Like they want you, they want to have you in their life. तो ऐसा लगता है कि आपकी प्रति, आपके प्रति या आपकी तरफ इतना अट्रैक्शन फील करते हैं, इतना पुल फील करते हैं आपकी तरफ कि आप इनके लिए इनका ऑब्सेशन बन गए हैं, आप इनके लिए इनका एडिक्शन बन गए हैं, मैं ये कहूँ। बट एडिक्शन सही वर्ड नहीं रहेगा क्योंकि ये काफ़ी स्मार्ट हैं। ओके, तो आप इन, ये आपके लिए काफ़ी ऑब्सेस्ड हो गए हैं, काफ़ी ऑब्सेस्ड हो गए हैं आपसे और ऐसा लगता है कि ये आपको खोना नहीं चाहते, आपको लूज़ नहीं करना चाहते। चाहे ये आपसे बात करें या ना करें, ये चाहते हैं कि आपकी अटेंशन इनकी तरफ ही रहे, आपका जो ध्यान है वो इनकी तरफ रहे। फिर ये कहीं भी बिज़ी हैं, ये कुछ भी कर रहे हैं, किसी भी सिचुएशन में इन्वॉल्व हैं, आप इनसे दूर नहीं जाएं या you know ये आपको लूज़ ना कर दें। ये इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा सोचते हैं, इस चीज़ पर बहुत विचार करते हैं।
व्यूअर्स, ये आपको लेकर बहुत ज़्यादा क्यूरियस और बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड इसीलिए भी हो रहे हैं क्योंकि ये सोचते हैं कि आप बहुत मिस्टीरियस हैं या आप बहुत सिक्रेटिव हैं। आपकी लाइफ में क्या चल रहा है इन्हें जानना है, क्योंकि ये जितना भी आपको जानने का प्रयास करते हैं एट the end इन्हें यही लगता है कि ये आपको पूरी तरह से जान नहीं पाए। ऐसा लग रहा है व्यूअर्स आप लोग भी स्पिरिचुअली काफ़ी पावरफुल हैं और आप इमोशनली बैलेंस हैं। आप अगर इमोशनली वीक होते हैं, इमोशनली वल्नरेबल हो जाते हैं, तो भी आप ये शो नहीं करते, दिखाते नहीं हैं कि आप वीक फील कर रहे हैं इमोशनली या आप वल्नरेबल फील कर रहे हैं, ये आप शो नहीं करते हैं। ओके, तो ऐसा लगता है जैसे इनको और ज़्यादा इंटरेस्ट आता है आपकी लाइफ में अगर आप अगर आप कुछ भी छुपाएं, इन्हें ऐसा लगता है तो। तो ये ऐसा सोच रहे हैं कि आपकी लाइफ में कुछ तो ऐसा है जो ये जानना चाहते हैं। और अगर आपके साथ इनका इंटरेक्शन भी होता है, बातें भी होती हैं, तो भी इन्हें और ज़्यादा आपके बारे में जानने का मन करता है। आपकी पर्सनालिटी में एक मिस्टीरियस, एक सीरियस वाइब है, एक you know एक not the serious but secretive vibe है। सीरियस मैं इसीलिए कह रही हूँ, उनको सीरियस इसीलिए लगता है क्योंकि मैंने कहा ना आप इमोशनली बैलेंस्ड हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि आप कभी इमोशंस शो नहीं करते हैं, पता नहीं चलता है आपके इमोशंस का कि आप इन्हें देख के, इनसे बात करके बहुत ज़्यादा खुश हुए भी हैं या नहीं, या इनसे बात करके आपको अच्छा लगा है, बुरा लगा है, कुछ समझ नहीं आता इनको। ओके, और जो आप अगर आपको इमोशन शो भी करते हैं तो इन्हें लगता है कि नहीं, ये रियल इमोशंस नहीं दिखा रहे हैं, कुछ तो है, कुछ तो है जो छुपा रहे हैं। तो इनको ऐसा लगता है व्यूअर्स कि आप थोड़े मिस्टीरियस हैं और इमोशनली बैलेंस्ड मुझे यहाँ पर आप लग रहे हैं। और जितना ज़्यादा आप इनको मिस्टीरियस मिस्टीरियस लगते हैं, या मैं कहूँ कि अगर बात ये भी है कि आप इमोशनली बैलेंस्ड रह के अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट में ऑपरेट करते हैं व्यूअर्स, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, अपनी डिग्निटी को मेंटेन करके चलते हैं, तो जो जितना ज़्यादा आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को वैल्यू देते हैं, जितना ज़्यादा आप सेल्फ लव करते हैं, उतना ही ज़्यादा इनका अट्रैक्शन आपकी तरफ बढ़ जाता है। इनका अट्रैक्शन, इनका पैशन आपकी तरफ और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इनके लिए ये बात हो सकती है कि आप मिस्टीरियस हैं, आप you know बहुत सीरियस टाइप के पर्सन हैं, कुछ कुछ पता नहीं चल रहा है आपके बारे में, या आपकी लाइफ में कुछ तो ऐसा है जो आप दिखाना नहीं चाहते, बताना नहीं चाहते एंड ऑल that. लेकिन ये ऐसा सब महसूस करके या ऐसा सब एक्सपीरियंस करके इनके मन की उत्सुकता बढ़ती जा रही है आपके बारे में और जानने के लिए। ओके, तो यहाँ पर जितने स्पिरिचुअल आप हैं व्यूअर्स, वो एक मैजिक की तरह या मैं कहूँ एक मैग्नेट की तरह इनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। आपकी स्पिरिचुअल पावर इतनी है कि वो इनको अपनी तरफ अट्रैक्ट भी कर रही है और जनरली इनको क्यूरियोसिटी ज़्यादा होने लगी है क्योंकि किसी की लाइफ के बारे में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट लेना, इतना ज़्यादा you know जानने की कोशिश करना, क्यों? क्योंकि वो आपकी तरफ इतना अट्रैक्शन फील कर रहे हैं। और मैंने जैसा कि बोला कि इनके लिए अब आप एक ज़िद बन गए हैं, ओके, ये आपसे ऑब्सेस हो गए हैं। और ये मैंने कहा ना कि थोड़े से एरोगेंस इनमें हो सकता है, तो उस वजह से ये बहुत कुछ शो नहीं करते हैं, लेकिन आपके इमोशंस जानना चाहते हैं, ओके, ये देखना चाहते हैं आप क्या फील करते हैं, क्या आपको अच्छा लगता है इनसे बात करना, या आप एक्साइटमेंट शो करते हैं या नहीं, तो आपका रिस्पॉन्स देखना चाहते हैं, ये ऐसा लगता है। लेकिन आप भी बैलेंस्ड हैं, आप भी ज़्यादा कुछ शो नहीं करते हैं, या अ, अगर कुछ है भी तो आप अपने मन तक रखते हैं, अपने दिल तक रखते हैं, शो नहीं करते हैं। तो उस वजह से इनको और ज़्यादा ऐसा लगता है कि आप बहुत मिस्टीरियस हैं, बहुत सीक्रेटिव हैं। तो वाइब ऐसी आती है आपसे जिस वजह से अट्रैक्शन और बढ़ रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर किसी और ने इंटरफेयर करने की कोशिश की है इस कनेक्शन में, तो हो सकता है आपके पर्सन का आर्ग्यूमेंट हो गया हो उसके साथ। अगर कोई थर्ड पार्टी पर्सन है या कोई कार्मिक पर्सन है या कोई और फ्रेंड्स एंड कुछ और हैं, कोई लोग जो इंटरफेयर कर रहे हैं, तो आपके पर्सन का, ये जो पर्सन है, इनका आर्ग्यूमेंट हो गया है, कोई, कोई इशू हो गया है उनके साथ, you know. अगर नहीं है तो हो सकता है कि ये आ, आपके साथ इनका कोई अगर you know argument हुआ हो कभी, या कुछ ऐसा आप इन्होंने आपको बोला हो जो, जो डिसरिस्पेक्टिंग हो, डोमिनेटिंग हो, या you know कुछ ऐसा हो जो शो करे इनका अग्रेशन, इनका एंगर, या आपने कुछ ऐसा बोला हो जिसकी वजह से इनको बहुत बुरा लगा है, इन्हें बहुत डिसरिस्पेक्टेड फील हुआ है, तो ऐसा लग तो रहा है। मैं और क्लैरिफाई कर लेती हूँ इस सिचुएशन को, फिर बताती हूँ आगे क्या है। Spirits please guide us. Hmm viewers, इतना अट्रैक्शन इसीलिए आपको फील हो रहा है क्योंकि आपका इनके साथ पास्ट लाइफ कनेक्शन है, आपका इनके साथ पास्ट लाइफ से ही कोई रिश्ता है। हो सकता है कि आप इनके सोलमेट हैं या ट्विन फ्लेम हैं, कुछ आपका इनके साथ सोल रिलेशन है, ओके। इस लाइफ से ही नहीं, इस लाइफ के पहले भी आप इनसे मिल चुके हैं, इनके साथ आपका रिश्ता रहा है, ओके। तो आप हो सकता है सेम सोल फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसीलिए आप सोलमेट हो सकते हैं।
और इसीलिए शायद अट्रैक्शन इतना ज़्यादा भी इन्हें फील होता है। तो यही वो पर्सन है जो इस वक्त व्यूअर्स आपके बारे में सोच रहे हैं। इस वक्त भी वो कुछ स्ट्रेस ले रहे हैं, कुछ सोच रहे हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि आपके बारे में इनसे भी कोई कुछ ना कुछ कहता है। There is someone जो आपके बारे में अच्छा कहे या बुरा कहे, लेकिन कुछ तो आपके बारे में इनसे कोई कुछ बोल रहा है। अब ये इन्फ्लुएंस किस प्रकार का है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये नहीं पता। देखते हैं, कोशिश करते हैं देखने की, लेकिन कोई इनसे आपके बारे में कुछ कह रहा है और इन्हें ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा वो सब। ओके, तो इनसे अगर कोई कुछ कह रहा है आपके बारे में व्यूअर्स, तो ये जो पर्सन है आपके, इन्हें इतना अच्छा नहीं लग रहा है। यस yes. इनको पूरा विश्वास है व्यूअर्स कि आप दोनों का जो कनेक्शन है, आप दोनों का जो रिलेशन है, वो आगे पॉसिबल हो पाएगा। आगे स्कोप है, आगे जो भी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो भी ये सोच रहे हैं, वो सब पॉसिबल है। तो ये पूरे कॉन्फिडेंस के साथ इस बात पर विश्वास रखते हैं कि अगर ये आपको पाना चाहते हैं तो ये आपको पा के रहेंगे। तो ये जो कॉन्फिडेंस है इनके अंदर, मैंने आपसे कहा ना, काफ़ी पावरफुल पर्सन है, काफ़ी कॉन्फिडेंट पर्सन है, काफ़ी कॉन्फिडेंट है, स्ट्रॉन्ग माइंडेड है, जो एक बार सोच लिया, ठान लिया, वो करके रहते हैं। तो दिख रहा है यहाँ पर ये। चलिए और देखते हैं यहाँ पे। पेशेंस, पेशेंस व्यूअर्स, हो सकता है कि अभी कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं तो पेशेंस रख के बैठे हुए हैं, लेकिन अगर पेशेंस रख के भी बैठे हैं तो भी इनका अट्रैक्शन कम नहीं हुआ है। अब पेशेंस यहाँ पर इसीलिए दिख रहा है क्योंकि इन्हें, इनको पूरा विश्वास है, इन्हें पूरा कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर कि इन्हें जो चाहिए या इन्होंने जो सोचा है वो ये करके रहेंगे और वो बिल्कुल बिल्कुल पॉसिबल है। तो इनको इतना कॉन्फिडेंस है, इसीलिए ये पेशेंस रख के बैठे हैं। सही समय का इंतज़ार, सही मौके का इंतज़ार, you know, कोई टाइमिंग राइट हो, सिचुएशन इनके फेवर में हो, तभी ये एक्ट करेंगे, तभी कोई एक्शन लेंगे, तभी आपको अप्रोच करेंगे। तो अभी पेशेंस रख के बैठे हैं, लेकिन पेशेंस का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि वो अट्रैक्शन कम हो गया है या वो पैशन कम हो गया है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट अगर आपको और समझना है कि ये पर्सन कौन हो सकता है, तो व्यूअर्स ये गुस्से वाले हैं काफ़ी, या अगर फीमेल है तो गुस्से वाली बहुत हैं, इनको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता होगा, छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा आ सकता है, तो गुस्सा इनकी नाक पर बैठा रहता है, बिल्कुल इनको बहुत जल्दी गुस्सा आता है, ठीक है। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि किसी हाई पोजीशन पर हो सकते हैं, कोई इनकी हाईएस्ट पोजीशन है, not the highest but, but जो भी सर्कल है इनका, जो भी इनका एरिया है, जो भी इनका वर्क प्लेस है या जहाँ भी जिस भी फील्ड में है ये, ऐसा लगता है कि इनकी पोजीशन ज़्यादा है या इस वजह से भी पोजीशन इनकी हाई हो सकती है कि लोग इन्हें बहुत अटेंशन देते हैं, बहुत सारे लोग इनको अप्रोच करते हैं, अटेंशन देते हैं और इनके दोस्त बनना चाहते हैं, इनके साथ हैंग आउट करना चाहते हैं, तो वो भी एक हाई पोजीशन हो गई सोसाइटी में, सर्कल में, या वर्क प्लेस में भी एक इनकी हाई पोस्ट या पोजीशन हो सकती है। कोई अच्छी पोजीशन पर, जैसे कि कोई टीचर या कोई गवर्नमेंट, गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट सर्विस में हो सकते हैं, पॉसिबल है, या इनकी फैमिली में कोई ऐसा, पर मुझे स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड या स्ट्रॉन्ग इनका you know इन इनका जो साइड है वो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो किसी भी तरह से हो सकता है। Yes viewers, this person feels very romantic towards you. ऐसा लगता है जब से आप इनकी लाइफ में आए हैं ये थोड़ा प्लेफुल हुए हैं आपकी वजह से, आपकी वजह से रोमांटिक भी हुए हैं, वरना ऐसा भी होगा कि आपसे मिलने से पहले ये भी बहुत सीरियस थे, अगर बहुत एरोगेंस और एटीट्यूड था तो वो बहुत ज़्यादा था, और ऐसा लगता है कि सिर्फ अपने अपने आप में बिज़ी रहते थे, सिर्फ अपने आप से मतलब था। लेकिन जब से आप इनकी लाइफ में आए हैं थोड़ा ये रोमांटिक हुए हैं, थोड़ा ये प्लेफुल हुए हैं या हुई हैं आपकी वजह से। ओके, इनका जो you know अगर ये बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहते थे या you know बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, तो आपकी वजह से थोड़ा you know softness आई है इनके अंदर आपके प्यार की वजह से या आपकी तरफ जो इनका इंटरेस्ट आया है उस वजह से। लेकिन स्टिल ये बात यहाँ पर है कि कोई इनसे आपके बारे में कुछ कह रहा है, नेगेटिव कह रहा है, इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है क्योंकि वो सुन के इन्हें अच्छा नहीं लग रहा। ओके, लेकिन इनको ये पता है कि इन्हें फील कैसा होता है। तो जब से आप इनकी लाइफ में आए हैं ये थोड़ा प्लेफुल हो गए हैं, you know music की तरफ ज़्यादा चले गए हैं, म्यूज़िक ज़्यादा सुनते होंगे या you know romantic romantic चीज़ों की तरफ ज़्यादा इनका ध्यान जाता है, वो सिर्फ आपकी वजह से हो रहा है। ठीक है व्यूअर्स, आप ऐसा लगता है मुझे जैसे कि आप अपने आप अपने आप को जो तैयार करते हैं, जिस तरह से आपका ड्रेसिंग सेंस है, जिस तरह से आप खुद को कैरी करते हैं, आपके पर्सन इस चीज़ से भी बहुत इम्प्रेस हैं और इस चीज़ को भी बहुत एडमायर करते हैं। तो कई बार आपके ड्रेसिंग सेंस को लेकर या आपके लुक्स को लेकर आपके बारे में सोचने लगते हैं कि आप किस तरह से अपने आप को कैरी करते हैं, किस किस ब्यूटीफुल वे में या किस you know किस प्रॉपर मैनर में आप खुद को कैरी करते हैं। वो इस चीज़ को सोच सोच कर भी मन ही मन मुस्कुराते होंगे। तो मैंने कहा ना कि आपकी वजह से थोड़ा रोमांस आया है, थोड़ी लाइट लाइटनेस आई है इनकी लाइफ पे। बहुत स्ट्रेस या बहुत रिजिड इनकी लाइफ थी, लेकिन आपकी वजह से थोड़ी यहाँ पर आ, प्यार आया है, थोड़ा इनके अंदर you know थोड़ा ये लाइट हुए हैं, इनकी एनर्जीज थोड़ी लाइट हुई हैं आपकी वजह से।
हो सकता है व्यूअर्स कि आप कुछ क्रिएटिव वर्क करते हैं, आप आर्ट में आपकी ड्राइंग अच्छी हो सकती है, सिंगिंग, म्यूज़िक, डांसिंग, शायद कुकिंग या you know art and craft कुछ हो सकता है या कुछ और भी, you know कितनी चीज़ें हैं। तो हो सकता है आप कुछ क्रिएटिव काम करते हैं या आपकी कोई ऐसी हॉबी है जो आपको और ज़्यादा क्रिएटिव बनाती है। तो ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा you know आप जिस तरह से खुद को रख रहे हैं, जिस तरह से तैयार हो रहे हैं, it's very you know it's very beautiful for them, it's very beautiful for them to see. Okay, उनको देखने में बहुत पसंद आता है ये, वो आपको एडमायर करते हैं। अगर सीधा सीधा कहें तो आपकी ब्यूटी को एडमायर करते हैं, ऐसा लगता है यहाँ पे। But still they are very curious कि आप इतने ज़्यादा मिस्टीरियस कैसे हैं, उन्हें आपके बारे में और जानने का मन करता है। व्यूअर्स, यहाँ पर आपके जो पर्सन हैं ये एयर साइन हो सकते हैं, फायर साइन हो सकते हैं, एयर साइन, फायर साइन हो सकते हैं। यस, वैसे ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, अगर आपसे मैच करती है तो फायर साइंस की वजह से अपने आप को रिस्ट्रिक्टेड मत कीजिएगा, हाँ, क्योंकि ये सभी साइंस के लिए है। टैरो रीडिंग में ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं हो सकता क्योंकि जनरल है ये, लेकिन फिर भी मुझे यहाँ पर जो चैनल हुआ है फायर साइन और एयर साइन यहाँ दिख रहा है। ओके, यस, हम्म, तो ये पर्सन आपके बारे में बहुत सोच रहे हैं व्यूअर्स करेंटली, और टेंशन भी ले रहे हैं क्योंकि कोई और इनसे कुछ ना कुछ बोल रहा है आपके बारे में। ये चलिए यहाँ पर एक कार्ड इस डेक से लेते हैं। ओके, एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। ऐसा लगता है व्यूअर्स कि इस सिचुएशन में आपके ये जो पर्सन है ये थोड़ा भी अपने आप को चेंज करने के लिए तैयार नहीं है, या थोड़ा भी अपने बिहेवियर को you know एक प्रॉपर मैनर में लाने के लिए तैयार नहीं है। इन अ प्रॉपर मैनर से मेरा मतलब है कि अगर ये ईगोइस्टिक हैं या अगर थोड़ा एटीट्यूड प्रॉब्लम है या you know अपनी पोजीशन, अपनी रेपुटेशन को लेकर ज़्यादा कॉन्शियस हैं, इमेज कॉन्शियस बहुत ज़्यादा हैं और काफ़ी ज़िद्दी हैं अगर, तो इन्हें थोड़ा बहुत लीनियंट होना पड़ेगा, इन्हें थोड़ा बहुत you know अपने अंदर इम्प्रूवमेंट करना होगा और एडजस्टमेंट्स थोड़े से करने होंगे, क्योंकि एटीट्यूड और एरोगेंस के साथ ये क्या किस तरह से you know आप आपका दिल जीत सकते हैं या किस तरह से आप इन पर विश्वास करेंगे या किस तरह से ये आपको ट्रीट करेंगे। अगर यहाँ पर ये कोई एडजस्टमेंट नहीं करेगा। एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड. हो सकता है आपको कुछ एडजस्ट एडजस्टमेंट्स करने पड़े। अगर आप एडजस्टमेंट करेंगे तो हो सकता है कि आपको भी कुछ अपने बिहेवियर में, अपनी लाइफ में चेंजेस करने पड़े और हो सकता है कि आपके पर्सन को भी करने पड़े। तो यहाँ पर चेंजेस की ज़रूरत है, एडजस्टमेंट्स की ज़रूरत है। अब आपके पर्सन करें या आप करें, लेकिन अगर आप साथ आना चाहते हैं तो कुछ एडजस्टमेंट्स की ज़रूरत यहाँ पर है, क्योंकि यहाँ क्लियरली मैसेज यही मिल रहा है। ओके, यस, हम्म, ये मल्टीटास्किंग भी करते हैं। हो सकता है कि बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इनके ऊपर हों, ऐसा भी हो पढ़ाई भी करते हैं, ये भी संभालते हैं, वो भी करते हैं, या ये हो सकता है कि अगर कोई जॉब करते हैं तो एक से ज़्यादा काम करते हैं। कुछ मल्टीटास्किंग मुझे यहाँ पर लग रहा है, ज़्यादा जिम्मेदारियाँ या ज़्यादा ड्यूटीज़ इनके ऊपर हैं, ऐसा लगता है। यस, तो आई होप ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल थी। इस रीडिंग ने आपको थोड़ा बहुत गाइड किया है। अगर किया है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot फैमिली का हिस्सा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले वो आप तक पहुँच सके। ओके, ध्यान रखें कि मैं पर्सनल रीडिंग प्रोवाइड नहीं करती, तो अगर कमेंट बॉक्स में कोई मेरे नाम से या मेरे चैनल के नाम से आपको कोई व्हाट्सएप नंबर या मोबाइल नंबर देता है तो उसका विश्वास ना करें, वो एक फ्रॉड है, स्कैम है, क्योंकि मैं पर्सनल रीडिंग प्रोवाइड नहीं करती हूँ और ना ही मैंने कोई कॉन्टैक्ट डिटेल प्रोवाइड किया है। ओके व्यूअर्स, तो चलिए फिर मिलते हैं अगली रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye family, bye bye angels, love you all, bye bye.